साथ नमस्कार स्वागत है आप सभी के अगबार फिस से आपके चलान सोशल विकुपे कुछ लंबे अंतराल के बाद हमारी आप सभी के साथ फिर से मुलाकात हुई है और किसी काड़ो वस मैं कई कई दिनों तक जो है आप सभी के साथ कोई भी अपडेट या इन्फोर्मिशन साजा नहीं कर पाया था और अभी जो भी कुछ घटना करम घटित हुए हैं पिछले कुछ दिनों में यानि बात की जाए अपके एक हफ्ते के अंतराल में जो कुछ भी घटना करम घटित हुई है वो मैं आपको आज के इस वीडियो मादम से दिने वाला हूँ और बैक टू बैक आप आपको वीडियो मिलेंगी एक दिन में चार्स लेके पांच वीडियो आपको मिलेंगी जिसमें कि हर एक छोड़ा छोड़ा अप्डेट जो भी मिस हुआ होगा वो आप सभी को साजा किया जाएगा पिछले कुछ दिनों में तो लेकिन अभी जो सुप्रीम कोट में नेडर लिया गया है उसके उपर क्या कहा गया है उसमें क्या अपडेट है वो मैं आप सब साजा कर दूं सुप्रीम कोट ऑफ इंडिया एज एक्स्पेक्टेड एंटीसिपेटेड एपिएस नाइडिफाइफ मैटर्स है बीन रेफ किया सकता है तीन बेंचेज के जज़ेस के उपर और जो उमीद था वही हुआ सुप्रीम कोट ना कोई नेड़ा नहीं लिया है इसके रेफर कर दिया है अगले बेंचेज के तीन जज़ेस के सुनवाई करेगी और उसके बाद कुछ नेड़ा लेगी अब यह हो सकता है वह लंबा हो सकता है थोड़ा जल्दी हो सकता है यह सुप्रीम कोट को पर निभा करता है लेकिन अब यह प्रोसेजर जो है तीन जज़ेस के बेंचेज के लिए रेफर कर दिया गया यानि जो लंबा समय से आप सभी का मामला चल रहा है उस मामले को और लंबीत हो गया है मतलब से अगले तीन जज़ेस के बेंचेज के लिए रेफर कर दिया गया है अब यह देखना होगा तीन ज़ेस के जो बेंचेज है वो कविसकी सुनवाई करते है और क्या अपडेट आएगा जो भी अपडेट आएगा साजा किया आप सभी के साथ काफे महतपूर जनकाई थी आस